तो आइरिस से स्टार्ट करना है अपन को तो शाप कर लो पैंसिल लो सबसे पहले और हाथ के नीचे का टेपर वगएरा रख लेना तो अच्छा रहे तक कि पहले ना आज पास का एन भी पैंसिल है प्ले प्यूपल वाला रीजन जो है अच्छे तरीके से शेड करो पर जो का एरिया थोड़ा लाइट है तो उपर का एरिया डर का एरिया कि लिए किसे पैंसल से करेंगे six below आराम आराम से उपर उपर circular चलाओं है की है तेगे सर्क्रेब चला नीचे है हलका-Hलका नीचे कियाizo है बहुत लाइकली-लाइकली ऊपर उपर आपर डार्क नहां एम और फ चला ओके इस तरीके से फिर से जो आउटलाइन रहती है त्यूपिल की वह अपने अच्छ तरीके से बनाई पिर अब टैन भी से उपर उपर का एरिया किया सिर्फ उपर उपर का इरिया किया और फिर इसे भी ब्लेंड करती है जैसे भी ब्लेंड करते करते हैं थोड़ा नीच अला है अब इसके बाद क्या करना है अपनी मोंटनो जीरो एरेजर लो सबसे पहले तो यह बहार का जो एरिया उसे रेस कर दो ताकि आइस थोड़ी क्लीन लगे थोड़ी जादा वाइट लगे अब देखो यह एक सिलेंड्रि इसके इवाला पोर्चन तुम्हें रेस करना है दो इसके बात क्या करो अब वहें डिटेज्स देनी ह्लयर्व कर तो टैसे चर्फ मेकैनीकल पंसली ती शुपरर कांटी चूर से छोटे-चुटे एक टूपर से काते कात ऊपर फैसा थीरे तीरे ऊपार करें चाहिए इसबहर प्लेड लेर्टिक प्रेड यह वे कशक्ल कतल Rückर सिध बहुत ज्यादा भी नहीं है अपने को डीटेल्स दिखनी चाहिए जो नेखी है यही सेम चीज में राय टाय में भी करूँगा इस तरी किसमें मैंने इसे चिया मैंने आउटलैंड 10 भी से दी ठीक है फिक्स भी पैंसल ली उपर उपर किया हलका हलका नीच लाया लेंडिंग स्टम की मदद से लेंड किया फिर सो टैन भी से या प्यूपल की आउटलैन अच्छे से बनाई और फिर यह उपर उपर वाले ही लेंग लिए थीक है फिर क्या किया अपनी मोना जीरो एरेज ली और यह आईज वाला पोर्शन एरेज किया थोड़ा थोड़ा भार का भी कर लेना थाकि साफ लगे फिर ऐसे धीरे धीरे श्ट्रोक्स दिये और फिर आराम आराम से प्रस्ट चलाया रहा है इस तरीके से अपनी दौनों आइस की जो प्यूपल रहते है वो हो गए तो इतना कर लो फिर अपन लेफ्ट आई आई ब्राउज ये सब करते है देखो एट पैंसिल ली अपन ने हाथ के नीचे पेपर रख लेना तो यह वाला जो एडिया आ रहा है आज लेक सकते हो तो कवरिंग यह आई की उपर वाड़ी इसको डाक करो इसके आराम से पास पास आस पास शेड करो इसके पास पास आपन पहले सिक्स भी कर चुके हैं उपर उपर बहुत साथा डार्क की जरूरत नहीं है बस हलका हलका यहां शेड करो कि अपन को क्या ब्लेंडिंग स्टम से करना है वह पहली डार्क हो जाएगा इससे दीरे-दीरे किया हलका हलका नोस पे लाए ठीक है अगर्ण करने के लिए थोड़ा लाइड सा होगे से डाक करना पड़े तो यसे दर रहा थी तरह थीरे-धीरे करो आसपास आसपास लाइट कर दो इससे आप ब्लेंडिंग स्टम पिलिया में ले यह वाल एरिया में ब्रेंड करना स्टार्ट्ट कर जो शेप दिखरा है कि इस तरीके से दिरे दिरे नीचे नीचे और इसे आराम से आगी की तरफ बहुत डाक नहीं करना है लाइट इसे पीछे-पीछे भी कर सकते हो ब्लेंडिंग स्टम से बहुत आराम आराम से करना यह वाला जो एडिया होता है उपर उपर का लाइट रहेगा अब चैन्वी पैंसल लो जो कवर है इस ची आउफ्लेंड दो जो आईकिटे पहा रही है रही है तीचे नीचे बहुत आराम आराम से यहां पर बहुत आराम आराम से इस तरीके से यह तर्व होने लगें पीछे की तरफ ले जाते इसे कवर वहने लगेंगे पीछे की तरफ एक फड़ागा पास कर देंगाँ टाकि दिखें क्लियर वी तो ऐसे देखो यहां से स्टार्ट हुए दीरे-दीरे कर वोने लगी तो इसे ग्रुप में बन रहा है एक एक दो दो के पीछे की तरफ ही बढ़े गए ओके यह वाले एरिया में लेको शाइन सी आ रही है तो यहां पर ऐसे एरेजर की मदद से हलका हलका एरेज करो और टिप के पास एरेज किया ओकी पिर आईलेश नीचे वाले आई है तो नीचे नीचे वाले इस तरीके से आगे थोड़े छोटे छोटे यह बहुत जादा बड़े नहीं बनाना थोड़े से छोटे दखना आईलेश के नीचे वाले पोशन में में कैनिकल पैंसिल से हलके हलके कर्व्स लगाई है उपर तरफ ताकि थोड़े टेक्श्चर वाला यह त्री लाए इस तरीके से हलका हलका उपर उपर शेड करो प्यूपिल वाले रिजन में आराम आराम से कैब ब्रेश चलाओ ताकि और स्मूध ब्लेंड हो जाए वाल नीचे वाला ऐरिया भी हलका हलका जो ब्रश है आइस के अंदर चलो इस तरीके से थोड़ा सा टिप के पास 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 ठीक है इस तरीके से आय होती है आई लेश अइब्राउस भी जो है उसी तरीके से होंगे से स्टाट किये आगए की तरफ से तीक है च्ट्रोक्स अच्छे तरीके से लगाना यहां पीछे की तरफ जा रहा है यहां भी पेच्छे की तरफ थोड़े कर्व रखना एकडम स्ट्रेट मत रखना थेक है इसके उपर भी आराम आराम से पले नीचे नीचे ब्राश चलाओ पर बाद में उपर उपर हल करता है इस तरीके से लेफ्ट आय होती है इसमें एक चीज बचती है यह जो आखों में हाइलाइट देख रहा हूँ अपनी वाइट जेल पर लो यहां पर ऐसे अलका सा हाइलाइट तो आखों में जो शाइन होती है वह भी आगई है ठीक है यहाँ थोड़ा थोड़ा देखना नीचे की तरफ यहां पर एसे थोड़ा जादा एरेज किया हुआ एरिया होता है हलकी हलका ऐसे होते हैं ओके है यह बहुत पर यह बहुत बनाना और यहां लेफ्ट हाई हो जाती है वाले ओतना नहीं है पूरा इसके यहां पर डर कॉरू आते लाइट यहां पर डार्क उपर आते लाइट यहां पर राद आते लाइट यहां पर पीछ थोड़ा थोड़ा ऐसे हलका हलका ओके अराम अराम से करना ब्लेंड इस तरीके से फिर आइस पर आते हैं तो वही पहले आउटलाइन बना लो प्यूपिल की अच्छे तरीके से इप की आउटलाइन आती है आइलेशे बहुत अच्छे तरीके से बनाना इसे नहीं की बिखरे हुए अपने मन से कुछ भी बना दिये जैसे रिफरेंस में दिख रहे हैं दो दो के पेर, तीन-तीन के पेर फिर बीच में एका सिंगल सिंगल वैसी बनाना नीचे वाले एरिया की आउटलाइन से मेकैनिकल पैंसल से दो हलके तरीके से थोड़ा-थोड़ा यहां पर जो टेक्शर बताया था मैंने इस तरीके से पीछे जाते वे टेक्शर आ रहा है वह दो हलका हलका थोड़ा से इनके बीच बीच में भी अ पिर आगे-आगे की तरफ एक आदो एक आदो सिंगल-सिंगल फिर पीछे जाते जाते थोड़े बड़े-बड़े उपर आके मिक्स हो गए यह थीक है इस तरीके से कर्व हुआ ब्रश लो अपना उपर उपर चलाओ थोड़ा यहां यहां पे पीछे-पीछे डीक है थोड़ा नीचे की तरफ भी आएगा धान् कि तरफ भी याएगा अब लो इह इस लेठीज सकते हो कि यहां के पास एक दम हाय लाटओ से बने हुए है और एक नीचे नीचे भी आए इस एरिया में में आएं और यह थोड़े थोड़े आइलेश में इस वाले पॉर्शन में आए तो इस तरीके से होती है आई की जो थोड़ी थोड़ी आउट लाइने रेस सी हो रही है वह बना दो पिर आते आए ब्राउस पर इस तरीके से पहले मैं कैए अपनी पैंसल शाप कर लेना और श्ट्रोक्स लगाने थोड़े आगे की तरफ लगाना सिंगल सिंगल और फिर यह पीछे की तरफ जाने लगे थोड़े प्रेशर के साथ करना ओके थोड़े से शेप में आने चाहिए एक शेप के लिए क्या करूं मेकैनिकल पैंसल से बीच-बीच में थोड़े से श्टोक्स लगा दू जैसे उपर की तरफ उठ रहे नहीं यहां पर नीचे की तरफ जो आ रहे है चैनिकल पैंसल से लगा दो और फिर उसे आराम आराम से ब्रस से ब्रेंड कर बहुत थोड़े नीचे-देश वाला पॉर्शन फिर बाटी का उपर उपर थोड़े नीचे-देश भी करेंगे अपन फिर एक चीज बसती है आईज में हाइलाइट्स वाला पॉर्शन फिर इसमें जो शाइन चाहिए होती है वह अपनी आगी थोड़ा थोड़ा यह जो टिप पे आ रहा है शेड हलका हलका मेकैनिकल पैंसल से किया थोड़ी सी हाइल राइट सी दिखरी है अपन को तो वह भी अपन इसी वाइट जेल पैंसे दे देंगे अगे और अच्छे से कर लेना ताकि बहुत जादा बहार ना निकले और हलका हलका टिप पे से ब्रश चला देना तो वह थोड़ा सा फैल देंगी तो यह अपना आइस वाला पोर्शन हो जाता है नोस भी देख लो नोस बहुत ज्यादा डिफिकल्टी नहीं है नोस में क्या करना है अपन को टैन भी लो टैन भी से नॉस्ट्रल वाला एरिया शेड किया अच्छे तरीके से सेम चीज यहां पर नोस के नीचे वाला पोर्शन आ रहा है शेप जो हर बार ऐसे ब्लेंड हो जाता है उसको आउक लेंदी इन वाले पोर्शन को तो मैं मेकैनिकल तेंसल से सिर्फशेड करना है नहीं करने है तूह है करने के लिए या फिर टेन भी करते हैं यहां यहां देखो नीचे नीचे यहां वाले पॉर्ट्शन में नीचे नीचे यहां वाले पॉर्ट्शन में ओके फिर फोर भी पेंसिल लो अपनी और यह वाला जो एरिया है इसे जरा अच्छे से करना स्टार्ट करो ठीक है नॉस्ट्रिल के नीचे थोड़ा थोड़ा डाक रहेगा लेफ्ट साइड पूरे ही डार्क रहेगा इस तरीके से ऐसे तीरे तीरे कर्व हुआ हलका हलका उपर गया दीरे दीरे ऐसे कर्व हुआ यह अच्छे तरीके से ब्लेंड होना चाहिए अब जहां डेप्थ है जैसे यह वाले पोर्शन में आराम आराम से यहां ब्लेंड करो शेड करो एट भी पैंसिल से डाक पैंसिल यूज़ होनी चाहिए नॉस्ट्रिल के नीचे हलका हलका ऐसे डार्क टू लाइट करते वे लाओ दिख्थ हां बहुत जाद चेड ननी करना है ख्रेशर के साथ कह सब्सोर आका अब अपना ब्लेंडिंक श्टंप लो यह वाला जो शेप है फेले शेप मेंटेयन करो इस बूरस हे इसे है ऐसमाद जाता हुँ और ओपर जाते हैं टी इसे ब्लेंड किया, नॉस्ट्रिल के नीचे वाला पोर्शन ब्लेंड किया, और नीचे नीचे चर्कुलर चलाओ थोड़ा, यह डार्क पोर्शन है, इन्हें भी ब्लेंड करो अच्छे तरीके से और इन्हें भी ब्लेंड करते हैं, अच्छे तरीके से और इन्हें भी ब्लें यह उस्टेम के पास करो और यह अपना हो जाता है तो यह नोस का जो एडिया है वो अपना हो गया अब इसमें एक सीज भी पहस्ती है यह वाले एरिया में देखू यहां पे थोड़ा सा शीर्ड है तो क्या करो प्रकाइनिकल पेंसल लो अलका हलका यह शेड बनाते होई आए इसे लंबी टिप के साथ हरका हरका यहां शेड़ किया अब धीरे धीरे लेफ्ट नोस्टेम को राइट नोस्टेम से कनेट कर रहे है हरके तरीके से बहुत लाइट लिए थोड़ा सा शेड़ कर दिया काफी अतरा प्रस चलाओ इसे कर्व में थोड़ तो यहां यहां पर ऐसे हैं अब बता है एच भी बहुत ज्यादा लाइट हो जाएगी तो इसकी यहां पर पे अम क्या करो अब क्या करो प्लैंड करते रहो से किए किया करो यह से वाले पॉरशन में ब्लैंड किया यहां देख सकते हैं, एक नम अच्छा खासा हाई-लाइट है तो नोससे यहां सेंटर-फे मीक़निकल एरेजर से इरेज कर दो हम एक लाइन टाइप और फिर ब्रश चला दो आजपास, इस लाइन के यहां यहां पे थोड़ा लेफ्ट लेफ्ट पे इस एंटर वाला जो है इसे एकदम शाइनी रप्ता इस तरीके से अपनी नोस भी हो जाती है थोड़ा-थोड़ा जो डेप्थ दिखरी नहीं यहां यहां पे अपनी 4B पैंसिल लो उसे अच्छे तरीके से शेप दो और डेप वो ब्रस से ऐसे धीरे धीरे कर्व करते हैं हलका हलका नोस पर भी लाना थाकि वो नीचे वाला एरिया ब्लेंड होई कि अभी अपनको यह बनाना है यह डेप्ट देनी है तो वो अच्छे से आना चाहिए इस तरीके से देखो कि नोस भी कंप्रीट हो जाती है लिप्स करने के लिए सबसे पहले क्या एच्बी पैंसल ही ले लो ठीक है मेकैनिकल पैंसल बीच वाला कर्व है इसको जड़ा टाक करो ठीक है एच्बी पैंसल लो आराम आराम से जो आउटलाइन है उसे दुबारा डिफाइन एक दम शेड करते जाओ अच्छे तरीके से देखो ऊपर वाले में ज्यादा कुछ हाई लेक नहीं है तो अपान अपर लिप ऐसी फिल कर देंगे ठीक है आता है लोवर लिप लोवर लिप को भी ऐसे थीरे थीरे आउटलाइन दो हल्की हल्की डारेक्ट एट वी टैंबी से फिल नहीं करते है या तो ब्रस से ब्लेंड करो या ब्लेंडिंग साप से ब्लेंड करो तो मैं ब्रस से ब्लेंड कर रहा हूं बहुत स्मूधली करना देखो अब अपर लिप क्या है अपर लिप नीचे की तरफ है उपर की तरफ लाइट है तो फोर भी पैंसल यूज करूँगा मैं ठीक है डारेक्ली सिक्स भी एट भी कोई नहीं करना यूज वहले फोर भी इस तरीके से धीरे थीरे पढ़ाना तो सा एरिया आया मैं पहले नीचे नीचे का एरिया कर रहा हूं ताकि वह लाइट रहे ताकर रहे ताकर रहे थीरे थीरे उपर आया और थीरे थीरे उपर आया अब ब्लेंदिं इंड से स्टार्ट अब ने ब्लेंडिंड नियुकर देल नहीं कलगें प्रम ऐट वीशे चो बन करना कियो SAM है यहां यहां शेड करना स्टार्ट किया इस अब यहां पर देखो आराम आराम से उपर ले जाना बहुत जादा अठार्ट मत करना उपर और अशा भी नहीं कि एक दम दाक टुलाइट एक पीच में लाइन बन जाए समझ में आना चाहिए कि अपन ने घीरे से ग्रेडियंट वाला जो लुक आता है वो आ रहा है इसे भी ब्लेंड किया मैंने शेप नहीं पर गड़ना चाहिए एक जित्यान रखना शेप नहीं पर गड़ना चाहिए और यह हो गया ठीक है मेरे खाल से इतना डेप्थ काफी है ज्यादा होगा तो अपन टेन भी से पीच वाली लियर करतेंगे लिप्स और नोस के बीच में जो लियर आ रही है तो देखो कैसे आ रही है यह जो शेप दिख रहा है इस तरीके से भी शेप अब है अब कहाँ कैसे शेड करना बहुत ध्यान दो इसकी जो सराउंडिंग जो पने शेप बनाएं इसकी सराउंडिंग में एचबी पैंसल से करता हूं अभी बहुत डार्क नहीं सिर्फ एचबी पैंसल अब हलका हलका यहां ऊपर से नीचे नीचे डाक टुलाइट लेते वाँगा एचबी पैंसल से कर रहा हूं सराउंडिंग सराउंडिंग में ताकि फोड़ा सा डाक लगे चलाओ इस चीज यहां पर भी करूंगा मैं अब क्या करना है ब्लेंडिंग स्टमप लिया जिंदेन अरिया पर चलाया ऐसे दीरे दीरे ब्लेंडिंग के से यहां पर राइट साइड ठीक है यह मूच्छे बागरा कुछ नी बना रहे हैं पर हलका सा रहता है प्रश चलाओ इनके उपर ताकि यह बस हलकी सी दिखें सेम चीज यहां पर अब यह अपना लिप्स और नोस के बीच में जो हाइलाइट आ रहे है वह बन जाती है इसको तरह थोड़ा आते हैं लोवर लिप पे लोवर लिप पे देखो थोड़े डीटेल्ड एक इसे स्ट्रोक से आ तो कैसे आ रहे है इस तरीके से सिंगल सिंगल है थोड़ा थोड़ा आप में आ रहे है अ इस तरीके से यहां पर आये मैकनिकल पैंसल से ही पना रहो हुए मैं ना कोई पैंसल से से नहीं बनाना अ यह होता है फिर अपन 4B पैंसल लो क्योंकि अपन डारेक्ट नहीं कर रहे हैं अपन एक्सपरिमेंट भी करते जाते हैं हर्स केच में कैसे होता है मुझे पता चला कि यहां पर डारेक्ट 8B से भी हो सकता था लेकिन लेयरिंग से क्या मैंने पता है अच्छा लोकात है यहां पर 4B से ऐसे ऊपर की तरफ ले जाओ देखो बीच वाला जो एरिया दिख रहा है इसे थोड़ा छोड़ देखो 4B से स्टार्ट किया यहां यहां त अब ब्लेंडिंग स्टम्प लो इसे दीरे-दीरे कर्व करते-करते उपर ले गए और दीरे-दीरे कर्व करते-करते नीचे ले आए मैं करने पैंसल से हराम से हल्की हल्की आउकलां बनाते रहना ताकि शेप नमटिकरता एब एट भी पैंसल की मेरे को जरूरत लगने रही है ठीक है तो उसके बीच में क्या हुता है जिखस पैंसल। मैं प्रिफार करूँगा इसमें करना 6B Pencil से। अगली लिया तो 6B Pencil में नीचे करेंगे। टीक है 8B pencil जो है ओन नीचे नीचे करेंगे तो 6B से start करते हैं पीर से बॉडर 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 पर देना है 6B, थीर थीर उपर लेगए बॉडर फिर से बॉडर बॉडर पर देना है तो 8B Pencil से आराम आरा से बॉडर बॉडर पर दिया अब एक काम करो 10B Pencil लो 10B Pencil से बीच वाला एरिया करो यह हिस्सा दिख रहा है नीचे का यहाँ पर इसे शेड करो 10B से हलका हलका ऐसे कर्व में थोड़ा यह ऊपर वाला पोर्शन शेड करो अब बस हो गया पहले नीचे वाला एरिया ब्रेंड कर लेना वैसे कर्व करना ओके और यह हो गया अभी आइलएंट देते हैं उस्फ जाओ लेकिन पहले नीचे वाले पोर्शन में एट भी करने हैं अपन को यह वाला जो है तो मैं आउटलाइन दिख रही है थी आच्छे तरीटारीके से ईट भी लो ओग ही ही से आउतलाइन करने स्टार्टटरू पूरा उपर तक ने drip नीधार आपको गए-वह अघ। अै यहाँ तरीके से रिख़गर कख़म consider पतली सी एक लाइन यहां पर रखो अब क्या करो जैसे थोड़ा राफ सा दिख रहा है इसका शेप सही करना है तो मेकानिकल पेंसल या फोर बी पेंसल से बॉर्डर बॉर्डर पर करो आकि ब्लेंड करते समय भी आसान रहे और एक शेप भी आ जाए ठंसे इसका शेप इस तरी करो कि इसे को सब्सक्राइब करना अनुक्र लेचा हलक और सबस्क्रेंड करो हलका-एंसे यालका अइसे बहार ले जाए यहांपर भी ब्लेंड किया हलका से बाहर लेगा है ठीक है तो यह Depth आगया अपनी बाकिष लो थोड़ा थोड़ा यहां पर चलाई ब्रश थोड़ा लेफ्ट सैड चलाया अब आप रिफ देनेका टाइम है तो थोड़ा देखो लिपस के राइट साइड लोर लेफ के राइट साइड में यहां पर यह वाला पोर्शन तुमने कि यहां दिखरा है पीच पीच में जो हाइलाइट से या तो तो मेकैनिकल एरेज आसे दो अपनी मोनो जीरो से या फिर वाइट जेल पें से तो मैं प्रफर करता हूं इस से एक बड़ी एक चोटी इस तरीक से आ रहे हैं पर्टिकुलर्ली जिस साइज के हैं जैसे यह नीचे की तरफ छूट रहे हैं उन्हें क्याária यहां चलाया थोड़ा से चुड़ी हैं या चला थोड़ा नीचे चुड़ी है तो हैं ँोके पिर यहाँ परहे हैं यहां पर नीचे की तरफ अब देखो क्या है थोड़ा वो इरेज हो गए है जो अपन मेकेनिकल पेंसल से लाइन्स बनाएती तो हलकी हलकी वो दुबारा बना दो इस तरीके से पेंसल से दीरे दीरे डाक टुलाइट उपर हलका हलका एक लिए रोट चड़ा दो ठीक है और थोड़े थोड़े से स्ट्रोक्स लगाऊ हलके हलके तो वो क्या रहता है टेक्श्चर आजाता है अपन को बाद में देखने में अच्छा लगे है कि हाथ वोड़ी डीटेल्ड व और अपना पूरा कंप्लीट टेक्श्च वो जाता है हलका से ब्रस्च चलाना हों हलका से ब्रस्च चलालोрь यहां पे और dette वाल प्रॉशन हो कंप्लीट हो जाता है रहे के सरी अब कर नेक्स लासओं में हीचा गया झाल झाल